15 नवंबर को प्रदेश भार में जन जाती है गौरव दवस मनाया जाएगा जिसे लेकर अब सियासत का सिलसला पी शुरू हो गया जहां आदिवासियों के मान सम्मान को लेकर राजी सब्भास साथ दिगवजय संग ने बीजेपी पर आरोप लगाया तो वहीं इन आरोपों का जवाब देते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मानि दिगवजय संग पर निशाना साधा है देखे एरपोर्ट पहली बात तो यह है यह आदिवासी प्रेम इस बास ते जलक रहा है कि आदिवासी उप्योजना का 13 करोड जो आदिवासी शेत्रों में इसको निरंतर आदिवासियों पर किस कदर शोशन हो रहा है इसकी जानकारी अपने सोशल मीडिया पर डाल रहा हूं आपने अगर नोटिस ना किया हो तो आप ज़रा नोटिस कर ले और स्वेम भारती जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जो कहते हैं कि हम यह आदिवासियों से चर्चा की है और भारती जनता पार्टी का एक नेता उनका जो खासम सब्सक्राइब कि इससरे ह क elites बताता है और इस बाता है कि मैंने आदिवासी हीरा लाै आदिवासी जमीन खरी दी आब वह हीरा नादिवासी की जमीन 90 लाग के खरीदी यह उन्होंने से बताया है मैं पन्ना में उस हिरलाल आदीवासी घर पे गया उस हिरलाल आदीवासी का घर कैसा मैं कल आपको उस पे ट्विटर पे डालूँगा एक कच्चा घर जैप मैंने पूचा भजय हिरलाल कहा गाऊ है उसका भाई बात ये है किस कदर से धोका दिया जा रहा है और कानून का पालन नहीं किया जा रहा है वहां की महिलाओं को मैं खुद चार किलूर चलके थानम है मैं रिपोर्ट करा रहे गया F.I.R. दर्ज नहीं की गई ये कानूनन जुर्म है S.C.S.T. अत्याचार अधिनियम की अंतरगत अगर कोई पुलिस का अधिकारी F.I.R. दर्ज नहीं करता है आदिवासी को सहयोग नहीं करता है तो वो पुलिस का अधिकारी भी भागिदार बनता है ये सब केसेज हम मोदी जी के सरकार में और भाजपा सरकार में स्टेट में जो मामू गैंग चली हुई है इस मामू गैंग को बुजागर करने के लिए ये जनजागरन अभियान में आदिवासी शेत्रों में विशेश तोर पर हम लोग काम करेंगे दिगुजय सिंग जैसे विक्तियों की बात पर मुझे लगता है कि कोई जवाब देना ये तुम्हें इसलिए अच्छा नहीं वानता जो कि दिगुजय सिंग को इस देश के अंदर कुछ भी अच्छा नहीं लगता है उनको आतंकवादी जोंके मीत हैं उनके बारे में उनका सम्मान करना और सेना पर जो प्रस्ण खड़ा करता है जो हर प्रकार से देश के बारे में कुछ भी ऐसी चीज है जो देश के लिए अच्छी हो सकती है उसके ख़लाब में खड़ोंने वाले देवुजय सिंग तो जन्जाती मंत्रा में बना करके उनके लिए काम किया था उनके विकास का रास्ता साथ किया था और इसी प्रकार से आज मानी प्रधान मंत्री जिए ना मानी मुक्त मंत्री ने जिस प्रकार से पंद्रे नोमर को घौरव द्रस मना करके जो एक बड़ा एत्यासिक कदम झाल